हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर ये देखिए इस तरहें से चोपर में कई बार रसी खराब हो जाती है तो आज मैं इसे बताती हूँ कि हमें इसे कैसे ठीक करना है तो ये देखिए फ्रेंड सबसे पहले हमें इस चोपर को इस तरीके से खोल बूंगी और ये देखिए ये हमारा उपर का पात इसका हमारा कोई काम नहीं अभी इसको हम साइड में रख देयते हैं और ये जो हमारे दो सारी है को में समक्राइब पेसे उसको यहाँ से उतार लेते यहां पर इसको एक नोट लगा रखी है इसको हम खोल लेंगे यह देखिए देखिए फ्रेंड्स अगर आपकी रसी खराब हो गई है तो आप इसको इस तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं यह देखिए फ्रेंड्स अभी जो हमारा बीच वाला पार्ट है इसके नीचे हमने सिफ डोरी को रिप्लेस करना है यह देखिए और अगर आपकी डोरी ठीक है और वो धीली हो गई है तो आप इस तरीके से उसको भी ठीक कर सकते हैं दोनों काम आप इजीली कर सकते हैं यह देखिए हमें इस नोट को खोल लिया है और इसको हम बाहर निकाल लेते हैं यह तब ऒरी को हम यहां से भी यहां से यहां से भी घीच लेंगे यह कौनुह से यह दूरी निकलती है यह देखिए अगर आपकी दूरी खराब हो गई है तो आप इसको पूरा निकाल सकते ही देखिए और इसकी चगे आप zijादा बड़ी नहीं देखिए बस यह इतनी साइज की डोरी है यह देखे फ्रेंड्स अब मैं इस डोरी को वापस डाल देती हूं अगर आपकी डोरी खराब है तो आप नई डोरी लगा ले और अगर आपकी डोरी डीली हो गई थी तो आप उसको इस तरीके से टाइट कर सकते हैं यहां से इस साइड से घुमाना है ये देखे राइट हैंड साइड की तरफ से हमें इसको घुमाना है ये देखे इस तरीके से ये गोल-गोल घुमेगा यानि आप सही घुमा रहे हैं अगर ये नहीं घुमना डोरी किचने पर इसका मतलब आपने गलत साइड घुमाया है इसको ये दे दिखान रखेगा फ्रेंड्स ये डोरी हमारी टाइट रहनी चाहिए अगर ये टाइट नहीं होगी तो हमारा ये डीला रह जाएगा यह देखिए यहां से हम इसको निकालके टाइट करके इसको अच्छे से नोट लगा लेगे अगर आपका हलका डीला रहता है तो उसको यह देखिए हमें इस तरीके से इसको बंद कर लेना है यह देखिए यहां पर यह इस तरीके से आएगा और यह हमारा ऐसे बंद हो जाएगा यह देखिए यह देखिए फेंड से हमारा बंद हो गया है और हमारा चोपर एकदम रेडी हो गया है ठीक हो गया है यह देखिए इस तरीके से आप दोनु काम ईसीली कर सकते हैं, रिपेटेस भी कर सकते हैं और इसे ठीक भी कर सकते हैं अगर आपको हमारा आइडिया अच्छा लगा हो, तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलेurg साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और हमें कमेंट पूक्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी Thank you for watching friends